मद्री प्रदेश की सरकार ने आज अपने भालती जंता पार्टी के कारकाल वाले 20 साल को लेखा जोगा प्रस्तुत करे। मद्द्र प्रोदेश के गेंदरी ग्रहमंत्री हमें शाय ने बाकाइदा सरकार को लेखा जोखा दाओ और इके संग ये वीडियो भी जाली करेगा जी मैं अब तक के शिवरा सरकार के कारकाल को पूरो विवरंड़ आप देखो जो वीडियो और इक बाद टेह करो कि सरकार के दावे कितने सच हैं और इन में कोनू कमी तो निन्या और इके बाद आप टे करो सरकार के दावों के बारे में नबश्कार आज हम वक्त में थोड़ा पीछे चलते हैं साल 2001-2002 के आसपास तब मध्यप्रदेश एक बिमारू राजिय माना जाता था चारों तरफ आतंक और खौफ था मध्यप्रदेश की उत्री इलाकों में टखेतों का तो वहीं पूर्वी इलाकों में नकसल वाद गार था तब नकसली एक सिटिंग मंतरी की गर्दन तक काट ले गए थे उज्जैन, इंदौर, राजगर, खंडवा, साइथ कई जिले सिमी के गड़ बनते जा रहे थे सड़के बदहाल थी, हपतों तक बिजली गाइब रहती और आती भी तो सिर्फ चार गंटे इस दौर में 29 नवंबर 2005 को शिवराज सिंग चोहान ने मुख्र मंदरी बद की सपत ले मैं शिवराज सिंग चोहान पीस वर की सपत लेता हूँ शिवराज सिंग चोहान ने आते ही पहली मीटिंग में अपने इरादे साफ कर दिये उन्होंने कानून विवस्था पर जोर दिया और पुलिस ने एक साल में चंबल के डकैतों का सफाया कर दिया नकसलबाद खत्म किया फिर सिमी के नेटवर्क को द्वस्त कर दिया उस समय मध्य प्रदेश में बेटियों को बोज समझा जाता था इसके लिए उन्होंने लाडली लक्ष्मी योजना बनाई बेटियों की स्कूली शिक्षा पर जोर दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया सडकों का निर्मान शुरू करवाया और बीमारू से सम्रिद्ध विकसित और आत्म निर्भर मध्य प्रदेश की ओर कदम बढ़ाया एक करोड पचीस लाख लाडली बैनों को मिलते हैं रुपए हजार फिर बढ़ाकर हर मेने देने जा रही है सरकार रुपए तीन हजार चालिस लाख बेटिया जनम से लगपती बनी साथ में सिक्षा गाओं शहर देश और विदेश में बिलकुल फ्री कन्यादान के लिए पचपन हजार पुलिस की नौकडी में 30 प्रतिशत टीचर भरती और स्थानिय निकाई चुनावों में महलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षत बुडापे में पेंशन और तीर्थ दर्शन तभी तो मध्यप्रदेश में बेटिया बनी वर्दार तब बिमारू के जुनों से मध्यप्रदेश की छवी देश और दुनिया में उजवन हुई है। कई किसान अब साल में तीन फसल उगाते हैं। किसान में 64 लाक से जादा घरों तक नल से जल पहुचाया। हरे भरे लहलाहते खेद अब मौसम को नहीं ताक दे। तब हमारे किसा साहुकार, बैंक लोन और किष्टू के चंगुल में फसे हुए थे। बैंक डिफॉल्टर का कलम उनके सर पर था। और अब किसानों का मान सम्मान बड़ा है। आज असी लाक से जादा किसानों को बिलते रुपे बारा हजार है। कभी तो फसल उत्पादन पांच गुना से जादा पढ़ा है। पहले प्राकृतिक आपदा में फसल नुकसान पर पीमा का प्रावधान नहीं था। अब पिछले तीन साल में शिवराज सरकार द्वारा बीस हजार करोड रुपे से जादा कि राशी फसल पीमा के रूप में दी गई है। शिवराज सरकार की अठारा साल की मेहनत रंग लाई। और मध्यप्रदेश के 1,36,000,000 लोग गरीबी रेखा से बाहर आए। की योजना बनाई जा रही है। पेसा नियम से जनजाती समाज को जल, जंगल, जमीन का अधिकार मिला है। लगभग तीन लाग से अधिक पट्टे वित्रित किये गए हैं। भगवान बिर्सा मुंडा, रानी दुर्गावती के बलिदान को मिला सम्मान है। हभीब गंच रेलवे स्टेशन अब रानी कमलापती का और पाताल पानी स्टेशन जननायक तंत्या भील का गौरवगान करता है। बैगा, सहरिया, भारिया, परिवार की महिलाओं को पौश्टिक आहार के लिए हर साल 300 करोड रुपे देती है सरकार। सीखो कमाओ योजना, लाडली बहना योजना, पिछली सरकार में छात्रों के लिए बंद हुई लैप्टाप योजना दुबारा शुरू की। सीम राइस स्कूर शुरू होने से कॉलिटी एडिकेशन का नया युग प्रारम हो रहा है। 4,26,000 से अधिक बच्चे देश-विदेश में बढ़ाई कर रहे हैं और इनकी फीस सरकार भर रही है। परस्ट आने पर बच्चों को ई-सकूटी और 70 फीसदी से जादा मार्क्स लाने पर लैप्टाप के लिए 25,000 रुपे बिल रहे हैं। तब 2002 में मध्य प्रदेश में केवल 5 मेडिकल कॉलेज थे। अब हैं 24 आयुश्मान भारत योजना से 3,65,000 प्रदेशवासियों को 5,000,000 तक का मुफ्त इलाज मिल रहा है। 2000 से अधिक एम्बिलन्स, गंभीर मरीजों, गर्भवती महिलाओं और दुरगटना के मामलों में संजीवनी का काम कर रही है। आज नीतिया सपस्ट है, नियत साफ, इरादे नेक और दिशा सही है, तभी तो जन्ता साथ है, तभी एक विमारू राज आज एक बेमिसाल राज बन रहा है, यही तो है हमारा मध्यप्रदेश। 50 future ready courses, 312 different schools, separate course and ground for sport, fully equipped lab and workshop, safe and fully equipped separate hostel for girls.